अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ड्रामा सीरियल kabhi main kabhi tum के नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे। मुस्तफ़ा जिसने शर्जीना से शादी तो कर ली, मगर वो वापस घर आया तो अंदर आ ही ना सका, वहीं से ही जैसे गायब हो जाता है। और इधर माँ अलग से बातें सुनाती है सभी को और शर्जीना को अलग से। अगर मुझे मालूम होता कि आप मुस्तफ़ा से इसकी शादी करवा देंगे तो मैं ये कभी होने ना देती। यूं अब तंज के तीर वो इसी पे ही बरसाएंगी। अदील की जब दुल्हन बनकर आ रही थी तब तो पहले बड़ी इज्जत थी, मगर जैसे अपने निकम्मे और निखट्टू बेटे से इसकी शादी हुई वैसे शर्जीना की औकात भी उसी पर ला खड़ी की। यूं यही बहन होती है जो शर्जीना को उसके कमरे तक लेकर जाती है, यानी मुस्तफ़ा का कमरा। वो शर्जीना जो कि कितनी असूल पसंद है, सफाई पसंद है, मगर मुस्तफ़ा तो उसके बिल्कुल बरक्स है। यहाँ अपने कमरे में आकर शर्जीना ज़ारो कतार रोती है। रोते रोते वो नीचे ही बैठ गई कि बर वक्त मुझे अपने माँ बाप, अपनी फैमिली की इज्जत बचाने के लिए क्या कुछ करना पड़ा, और यहाँ पर आकर अलग से बातें सुन रही है। और मुस्तफ़ा जो कि इस रिलेशन को सीरियस लेता ही नहीं, उसने तो जैसे शर्जीला का बस कहना ही माना कि निकाह करना है, निकाह कर लिया। कमरे में बैठकर ये मुस्तफ़ा अलग से रोता है, इतना तक कि गुस्से से हेलमेट मारा शीशे में तो उस आईने को भी तोड़ दिया। इधर शर्जीना जो कि वॉशरूम में चली जाती है, अपना मुंह धोती है, ज्वेलरी उतारती है, और यही मुस्तफ़ा की बहन होती है सिदरा जो कि इसे खाना ला कर देती है। और ये मुस्तफ़ा जो कि बुत बना खड़ा है, शर्जीना को गौर से देखता है और फिर आ ही गया अपनी असल तबीयत पर। उसी वक्त धड़ाम से सोफे पर बैठता है और बूट उतारे, एक वहाँ एक यहाँ। अपनी मर्जी से जीने वाला आदमी हूँ मैं तो, ये सब तो कर लिया मैंने, लेकिन आगे क्या करना है? वो शर्जीना से ये सब कुछ पूछता है तो शर्जीना भी कह देती है, मुझे नहीं पता इस रिलेशनशिप का आगे क्या फ्यूचर है, है भी या नहीं, मगर अभी फिल वक्त तो इन दोनों का ये रिश्ता जैसे कैसे करके निभाना ही है। यूं मुस्तफ़ा की अलग नेचर है और शर्जीना की अलग से। शर्जीना जो कि टॉपर रही है, एक जिम्मेदार रिस्पॉन्सिबल लड़की रही है, मगर मुस्तफ़ा इसके बिल्कुल ही ऑपोजिट। मगर हाँ, दिल के दोनों ही बहुत अच्छे हैं, किसी में खोट नहीं। और यही तो व्यूअर्स इन दोनों की केमिस्ट्री को एक करेगा। मुस्तफ़ा जो ख्याल ना रखते रखते आखिर उसका ख्याल रखने लगेगा, एहसास करने लगेगा। और इससे पहले शर्जीना जो कि सफाई पसंद है, इसी बात को लेकर इन दोनों के बीच में हर वक्त तकरार होगी और कभी ये तकरार मोहब्बत में बदल जाएगी, दोनों को इल्म भी ना होगा। तो ऐसे में व्यूअर्स आपको क्या लगता है, क्या मुस्तफ़ा शर्जीना से मोहब्बत कर पाएगा? मज़ीद ड्रामाज रिव्यूज़ के लिए आप देखते रहिए Urdu TV.